नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लैब असिस्टेंट जो कल नोटिफिकेशन जारी किया गया था राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा, उसके बारे में डिस्कशन वो करेंगे, ठीक है। किस किस को तैयारी वो करनी चाहिए, किसके लिए ये फ़ायदेमंद हो रहेगी, किसके लिए नहीं रहेगी, ठीक है। वैसे वैकेंसी नहीं है तो फ़ायदेमंद तो सभी के लिए है, लेकिन फिर भी अगर आप सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका मोटिव क्या है उस हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो ये किस किस के लिए, मतलब किसको तैयारी वो ज़्यादा करनी चाहिए और किसको है वो तैयारी नहीं करनी चाहिए, पूरा डिस्कशन हम इस वीडियो के अंदर वो करेंगे। कहाँ तक के क्वेश्चन वो पूछे जाते हैं, कितने क्वेश्चन आते हैं, क्या आपको पढ़ना चाहिए, सभी इस वीडियो के अंदर आपको जवाब वो मिलेगा, ठीक है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं पोस्टों की संख्या की। तो ये देखिए एक हज़ार बारह टोटल पोस्ट हैं, जो कि संख्या बढ़िया है, है ना। लेब असिस्टेंट के अंदर अगर आपने लास्ट वैकेंसी देखी होगी तो उसके अंदर शायद जहाँ तक मुझे ध्यान में लगभग सात सौ के आसपास सीटें थी, है ना। और लगभग एक सौ नब्बे या फिर मैं कहूँ कि दो सौ के आसपास आपकी जनरल कैटेगरी की मेरिट हो गई थी। तो ये आपको पता होना चाहिए कि हाँ लास्ट टाइम वैकेंसियाँ इतनी थी, इतनी मेरिट थी, तब आप अपना टारगेट वो सेट कर सकते हैं कि मेरे को दो सौ पचास का टारगेट रखना है, दो सौ साठ का रखना है, क्योंकि कोई एक टारगेट होना चाहिए, है ना। आपके पास अगर टारगेट होगा कि हाँ मेरे को इतने नंबर और लाने पड़ेंगे तभी मेरा सिलेक्शन होगा, तो आपको उसी प्रकार की वो तैयारी भी करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप आर्ट स्ट्रीम से रखते हैं, बिलोंग करते हैं, तो ये देखिए आपके लिए भी इस भर्ती के अंदर कुछ सीटें वो रखी गई हैं। फर्स्ट टाइम है शायद जहाँ तक मुझे पता है। ये देखिए ज्योग्राफी की सीटें हैं, ज्योग्राफी के अंदर आपके पास ये देखिए एक सौ अट्ठाईस टोटल सीटें हैं। इसके अलावा होम साइंस के अंदर भी आपके पद वो दिए गए हैं, लगभग सैंतीस पद वो होम साइंस के अंदर है, ठीक है। अब ये देखिए इसकी एलिजिबिलिटी है वो क्या रखी गई है, कहाँ पर आपको ये सब्जेक्ट होना चाहिए, कंप्लीट चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएंगी। पहले हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन वो कितने आते हैं। तो इस वैकेंसी के अंदर आपके लगभग वन फिफ्टी क्वेश्चन वो पूछे जाएंगे, जिसमें से सौ क्वेश्चन तो आते हैं आपके सब्जेक्ट के ना। जैसे सब्जेक्ट कौन सा, तो ये देखिए साइंस की भर्तियां हैं, ये देखिए एक से लेकर पाँच तक तो साइंस ही है आपको, ठीक है। छः नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ज्योग्राफी और सात नंबर पे आपके पास है होम साइंस, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऊपर वाले हैं पाँच, यहाँ पे तो साइंस के सौ क्वेश्चन आएंगे। साइंस के अंदर आपके फिजिक्स के क्वेश्चन आएंगे लगभग थर्टी थ्री, ठीक है। केमिस्ट्री के अंदर आप देखेंगे तो वहाँ पर थर्टी थ्री क्वेश्चन वो केमिस्ट्री के मिलेंगे और बाकी जो चौंतीस क्वेश्चन है वो आते हैं बायोलॉजी के, है ना। और ये सबका जो स्टैंडर्ड रहेगा वो इलेवंथ और ट्वेल्थ कक्षा वो रहेगा, ठीक है। तो आपको अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ जो अभी वर्तमान में जो एन सी ई आर टी की बुक चल रही है वो आपको पढ़नी है, और जो पुरानी बुक चलती थी R B S C board की वो भी आपको पढ़नी है, वहीं से पूरा पेपर वो बनाया जाता है, ठीक है। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आपको जो इलेवंथ और ट्वेल्थ, चाहे आप ज्योग्राफी से तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप होम साइंस से तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप साइंस से है वो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक है वो पढ़नी चाहिए, वहीं से पूरा पेपर वो बनाया जाता है और वहीं से क्वेश्चन वो आएंगे। कहीं से कोई गाइड लेने की आवश्यकता नहीं है। आप बुक से पढ़ेंगे तो ज़्यादा चीज़ें आपके वो आसान हो लगेंगी, क्योंकि वो एकदम जो ग्यारहवीं क्लास के अंदर जो बच्चा पढ़ता है पंद्रह या सोलह साल का है ना, उसको ध्यान में रखते हुए वो बुक है वो लिखी जाती है। अगर आप पढ़ेंगे अब तो आपको बहुत चीज़ें आसान लगेंगी। तो आपको बुक है वो पढ़नी चाहिए, चाहे आप जीके के लिए पढ़ें, चाहे आप अपने सब्जेक्ट के लिए पढ़ें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो भी बुक चलती हैं वो बुक पढ़ो, वहीं से क्वेश्चन वो पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी कोचिंग क्लास है वो ज्वाइन करो या नहीं करो, ठीक है, वो आपकी इच्छा है, लेकिन आपको बुक तो हो पढ़नी चाहिए, चाहे आप किसी भी वैकेंसी, मैं लेब असिस्टेंट पर्टिकुलर बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी वैकेंसी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको कम से कम बुक तो हो पढ़नी ही चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं तो ये देखिए सौ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के आएँगे और पचास क्वेश्चन आपके जीके के वो आएँगे, ठीक है। यही है वो पैटर्न शायद ज्योग्राफी और होम साइंस के अंदर वो रहेगा। सौ क्वेश्चन वो ज्योग्राफी के पूछे जाएँगे और सौ क्वेश्चन ही होम साइंस के आएँगे, है ना, और पचास पचास क्वेश्चन आपके जीके के हो जाएँगे। मेरिट मैंने आपको बताई थी लगभग एक सौ नब्बे से दो सौ के बीच है वो लास्ट टाइम रही थी, लेकिन आप सभी को पता है कि वर्तमान के अंदर वो मेरिट कहाँ तक जाती है, तो आपको टारगेट उसी प्रकार वो लेना पड़ेगा और उसी प्रकार से आपको मेहनत वो करनी पड़ेगी। ओके, अब बात करते हैं ये देखिए आवेदन प्रक्रिया का तो आपको पता ही है कि S S O I D से आपको आवेदन करना है, ठीक है। इसके अंदर आप देख लेना, है ना, इसके नीचे आप देखेंगे तो फॉर्म की फीस भी लगभग आपको वही चार सौ साढ़े चार सौ रुपये वो देखने को मिलेगी, वो भी आपको पता ही है। इसके नीचे हम बात करते हैं देखिए आपका वेतनमान, है ना, ये भी काम की चीज़ है कि कम से कम आपको ये तो पता होना चाहिए कि जो आप नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उसके अंदर आपका पेमेंट है वो क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए राज्य सरकार द्वारा देश से सातवें वेतन आयोग के अनुसार प्रयोगशाला सहायक का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल आठ है वो निर्धारित किया गया है, ठीक है। पे मैट्रिक्स लेवल आठ है और कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक का वेतनमान है पे मैट्रिक्स लेवल फाइव, ठीक है, ये आपको दे रखा है। अब कनिष्ठ सहायक एक ही वैकेंसी है, देखिए शायद ये देखिए आपके पास ऊपर वापस से आप देखेंगे तो ये देखिए कनिष्ठ सहायक है जो पाँच नंबर कॉलम के अंदर वो दे रखा है ना, कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक, इसके अंदर तो आपका पे मैट्रिक्स लेवल वो फाइव रहेगा और बाकी सभी के अंदर आपका पे मैट्रिक्स लेवल है वो आठ रहेगा, ठीक है। इसके नीचे हम बात करते हैं तो देखिए आपकी एलिजिबिलिटी इसके अंदर लिखी हुई है, वो भी मैं निकालता हूँ ना, उसके अंदर आप देख लेना। अब बात करते हैं पात्रता और शैक्षणिक योग्यता की, ठीक है। तो ये देखिए पद कोड फर्स्ट के लिए है ना, पद कोड का मतलब क्या है कि ऊपरी ऊपर जो आपने वर्गीकरण देखा था पोस्टों का, उसके अंदर पद कोड फर्स्ट से लेकर सेवन तक आपको दे रखा था, तो उसके अंदर पद कोड जो फर्स्ट था उसके लिए कम से कम आपके पास ये योग्यता वो होनी चाहिए, ठीक है, उससे फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तो वैकल्पिक विषयों के रूप में निम्नलिखित विषयों में से कम से कम तीन विषयों के साथ सीनियर सेकेंडरी, है ना, मतलब ट्वेल्थ कक्षा के अंदर आपको जो भी ये सब्जेक्ट दे रखे हैं उसके अंदर आपके पास तीन विषय वो होने चाहिए थे, है ना, वैकल्पिक विषय जो आपने चूज किए थे, है ना, वो विषय आपके पास तीन है वो होने चाहिए थे। एक तो है सूक्ष्म जीव विज्ञान, एक है जैव प्रौद्योगिकी, एक है जैव रसायन विज्ञान, एक है भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और गणित, है ना। इन सात सब्जेक्टों के अंदर से अगर आपके पास तीन सब्जेक्ट थे ट्वेल्थ कक्षा के अंदर तो आप पद कोड फर्स्ट के लिए अप्लाई है वो कर सकते हैं। इसके बाद ये देखिए पद कोड दो से लेकर पाँच तक आपके पास क्या है वो योग्यता होनी चाहिए। तो देखिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से विज्ञान विषय के साथ सीनियर सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा, मतलब आपके ट्वेल्थ के अंदर साइंस अगर आपके पास थी तो आप पद कोड दो से लेकर पाँच तक है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं ज्योग्राफी के लिए और होम साइंस के लिए, तो इसके अंदर भी आप देखेंगे तो ये देखिए आपके पास ट्वेल्थ के अंदर है ना होम साइंस है वो होनी चाहिए और ज्योग्राफी वो होनी चाहिए, है ना। यही सिर्फ आपको चाहिए कि अगर आपके ट्वेल्थ कक्षा के अंदर अगर आपके पास ज्योग्राफी सब्जेक्ट था और आपके पास होम साइंस सब्जेक्ट था या फिर दोनों थे, दोनों थे तो आप दोनों पदों के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर इनमें से एक था तो उस पद के लिए आप अप्लाई है वो कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं आपकी मतलब जो मिनिमम एज है वो मतलब क्या है। तो ये देखिए एक जनवरी 2023 को अगर आप 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुके हैं तो आप अप्लाई है वो कर सकते हैं इसके अंदर, और आपकी जो अधिकतम आयु है वो 40 वर्ष है वो रखी गई है, ठीक है, 40 वर्ष। और इसके अंदर भी शायद तीन साल के वो छूट दी गई है। ये देखिए माध्यमिक शिक्षा विभाग, कृषि विभाग, कॉलेज शिक्षा विभाग और राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला विभाग द्वारा विगत तीन वर्षों में प्रयोगशाला सहायक भर्ती परीक्षा का आयोजन नहीं होने के कारण आवेदकों को अधिकतम आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी से भी बिलोंग करते हैं तो आप 40 वर्ष तो ये है आपकी अधिकतम आयु और प्लस तीन वर्ष ये आप मान सकते हैं, तो 43 ईयर्स तक आप फॉर्म अप्लाई है वो कर सकते हैं, ओके। इसके बाद आपको जो छूट मिलती है ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, है ना, जो एससी है, एसटी है, महिला है, इन सबको जो छूट दी जाती है वो यहाँ पे लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हैं आपकी कैटेगरी के अंदर। अब बात करते हैं लास्ट में आपकी एग्जाम डेट मैंने आपको शुरू के अंदर ही बता दी थी। ये देखिए इसके अंदर साफ साफ वो लिखी हुई है, परीक्षा का माह है और दिनांक आपको 28 और 29 जून 2022 को एग्जाम है वो आपकी होगी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों किसको तैयारी करनी चाहिए, है ना, सबसे ज़्यादा फायदेमंद सौदा वो किसके लिए रहने वाला है वो हम डिस्कशन करते हैं। अगर आप सिर्फ और सिर्फ रिट की तैयारी कर रहे हैं, है ना, और प्लस अगर आप सेकंड ग्रेड साइंस से है वो तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये फायदेमंद सौदा वो रहने वाला है। इसके पीछे कारण क्या है वो भी सुन लीजिए, है ना, क्योंकि सेकंड ग्रेड अगर आप साइंस से तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास से साइंस सब्जेक्ट के वो 130 क्वेश्चन वो पूछे जाएँगे, जिसमें से अगर बिल्कुल सेम टू सेम अगर मैं Syllabus की बात करूं तो जिसका लैब असिस्टेंट का जो Syllabus है उसके अंदर आपके 80 क्वेश्चन तो कम से कम स्कूल वाले तो पूछे ही जाते हैं। तो आप इन 80 क्वेश्चन को तैयार करेंगे तो उसके पीछे सेकंड ग्रेड है ना, सेकंड ग्रेड एग्जाम से पहले आपको अपनी जो तैयारी कर रहे हैं उसको चेक करने का एक मतलब ये जरिया वो मान सकते हैं, है ना, क्योंकि एग्ज़ाम का प्रेशर वो अलग होता है और जो भी आप मतलब कोचिंग क्लास के अंदर जो टेस्ट देते हैं उससे टेस्ट का प्रेशर वो अलग होता है। तो आप अपनी तैयारी को परखने के लिए भी इसकी तैयारी वो कर सकते हैं कि हाँ आपके पीछे एक तो एक टारगेट हो जाएगा, है ना, अपना Syllabus वो आप 28 या 29 जून तक का वो करने की सोचेंगे, एक तो ये प्लस पॉइंट है। इसके अलावा जो भी आपने पढ़ा है वो आप कितना मतलब उसके अंदर सही कर पा रहे हैं एग्जाम के अंदर वो भी आपको पता है वो लग जाएगा, है ना। इसके अलावा बात करूँ रिट के लिए फ़ायदेमंद कैसे है वो भी आप सुन लीजिए। अगर रिट की जो पिछले वाली एग्ज़ाम का आप पैटर्न देखेंगे, क्योंकि दो एग्ज़ाम होंगे आपकी, है ना, ये तो एक क्या है पात्रता परीक्षा है ना, इसके अंदर तो मान लीजिए आपके सौ नंबर आते हैं या फिर आपके मतलब बानवे आते हैं, पचानवे आते हैं, कितने भी आए हैं उससे कोई फ़र्क वो नहीं पड़ने वाला है। लेकिन इसके बाद जो आपकी दूसरी एग्ज़ाम होती है तो दूसरी एग्ज़ाम लगभग पैंतालीस से पचास दिन बाद वो होने की पूरी पूरी है वो संभावना है, ठीक है। आपको अपना टारगेट है वो इसी प्रकार से लेकर चलना है। उसके बाद चाहे एग्ज़ाम हो मान लीजिए पचास दिन बाद हो, साठ दिन बाद हो, लेकिन आपको कम से कम पैंतालीस से पचास दिन वो मान के अपनी तैयारी वो कंप्लीट है वो करनी है। तो आपके पास भी एक चांस होगा, क्योंकि अगर आपका टारगेट सिर्फ और सिर्फ रिट है, है ना, तो आप पूरा कोर्स कंप्लीट करने की सोचें जून या जुलाई तक। फिर आप लास्ट के जो दो महीने हैं, तीन महीने जो आपको मिलेंगे रिट की एग्जाम के बाद, दो महीने आप ज़्यादा से ज़्यादा मान के सोचो, उससे भी कम, है ना, पैंतालीस दिन ही मान के आपको चलनी है कि अगर आपकी एग्जाम वो तेईस और चौबीस जुलाई को रीट की होती है तो आप ये मान के चलो कि सितंबर लास्ट में आपकी हंड्रेड परसेंट थर्ड ग्रेड की एग्जाम हो जाएगी। तो आपके पास अगर आपको सिलेक्शन लेना है ना, अगर आपको थर्ड ग्रेड के अंदर सिलेक्शन लेना है तो आपको कैसे भी करके अपना कंप्लीट कोर्स है वो जून तक तो करना ही पड़ेगा। तो यही सेम टू सेम जो मैंने सेकंड ग्रेड साइंस के लिए बोला है उसी प्रकार का एकदम सेम टू सेम आपके पास भी चांस है। जो भी आपने पढ़ा है वो आप कितना सही कर पा रहे हैं, कितना जो आपने पढ़ा है वो कितने क्वेश्चन उसमें से आ रहे हैं, जो आपने पढ़ा है वो सही Syllabus पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। वरना फिर आपको पता ही है कि इस बार भी कईयों के साथ है वो धोखा हुआ है, बड़ी बड़ी कोचिंगों के अंदर वो एडमिशन ले लिया और वहाँ पर रीट के अंदर क्वेश्चन वो नहीं आए थे, है ना। तो आप मानने मेरी और आपको बुक है वो पढ़नी है, जो भी एन सी आर टी है, आर बी एस सी है, वो बुक आप ज़रूर पढ़ें, चाहे किसी की भी आप तैयारी करें, चाहे सेकंड ग्रेड की करें, चाहे रीट की करें, चाहे थर्ड ग्रेड की करें, आपको बुक तो पढ़नी पड़ेंगी, है ना। बुक आप पढ़ेंगे तो बुक में से क्वेश्चन बाहर बहुत कम जाते हैं, जबकि कोचिंगों के अंदर कुछ को आप छोड़ दें तो कोचिंगों के जो नोट्स होते हैं उसमें से क्वेश्चन वो बहुत कम आते हैं, है ना। आप आजमा के देख सकते हैं। और रीट का अगर आपने पेपर दिया तो आपको पता भी है, बताने की मेरे हिसाब से कोई आवश्यकता वो नहीं है। तो आप बुक पढ़ें और रीट की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको लेब असिस्टेंट की तैयारी वो करनी चाहिए। तो आपके पीछे फ़ायदा ये हो जाएगा कि आप अपना पूरा Syllabus है वो मतलब जून के अंदर कंप्लीट करने की सोचेंगे और जो पढ़ा है उसमें से आप कितना सही कर पा रहे हैं वो भी आपको चाहेगा वो हो जाएगा। क्योंकि टेस्ट का मैंने आपको बता ही दिया कि कोचिंग का टेस्ट है वो अलग है और एग्ज़ाम का प्रेशर वो अलग होता है, तो आपको पूरा अनुभव मिल जाएगा। और मेरे हिसाब से आपको तैयारी वो करनी चाहिए अगर आप रीट की ही तैयारी कर रहे हैं, अगर आप सेकंड ग्रेड साइंस की तैयारी कर रहे हैं। अब बात करते हैं सेकंड ग्रेड मैथ की ओर, है ना, क्योंकि सेकंड ग्रेड मैथ का तो मेरा Syllabus भी है, वो कोर्स भी वो चल रहा है। तो सेकंड ग्रेड मैथ की मैं बताऊं तो मेरे हिसाब से अगर आपने पूरा मतलब Syllabus वो कर लिया है, क्योंकि अभी तक हमारा Syllabus तो हुआ नहीं है मेरे वाले कोर्स के अंदर, तो लगभग मई लास्ट तक वो जाएगा, तो फिर आपके पास पच्चीस छब्बीस तारीख मतलब दिन है वो बचेंगे, तो मेरे हिसाब से आपकी तैयारी वो नहीं हो पाएगी, सिलेक्शन जितनी नहीं हो पाएगी। लेकिन फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये में आपका कुछ नहीं जाएगा, आपका भी तो एक अनुभव तो बढ़ेगा, है ना। एग्जाम के अंदर जो आपने जीके पढ़ा है सेकंड ग्रेड के लिए मान लो वही आपका काम आएगा थर्ड ग्रेड के अंदर, वही काम आएगा आपका लेब असिस्टेंट के अंदर। तो जो आपने जीके पढ़ा है या फिर आप पच्चीस छब्बीस दिन के अंदर जो साइंस पढ़ेंगे उसमें से आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं, जो आपने पढ़ा है उसमें से मान लीजिए क्वेश्चन वो कम आएंगे, लेकिन जो आएंगे वो आपके कितने सही हो रहे हैं, तो आप मतलब एक तरीके से अनुभव लेने के लिए फॉर्म आप ज़रूर अप्लाई करें। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपका अभी तक पूरा मतलब कोर्स हो चुका है सेकंड ग्रेड मैथ का तो आप एकदम बढ़िया से तैयारी कर सकते हैं। लेकिन जैसे मेरे वाले कोर्स की मैं बात करूँ या फिर किसी और कोचिंग में जिसमें मतलब कोर्स मई तक जा रहा है, तो उसके बाद आप पच्चीस छब्बीस दिन के अंदर मेरे हिसाब से पूरा जो Syllabus है लेब असिस्टेंट का वो कवर नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा एक और बड़ी भर्ती है वीडियो, है ना। वीडियो की आप सबको पता है कि मई के अंदर मेन परीक्षा वो होनी है, तो अब जो वीडियो की परी के अंदर लगभग पैंतालीस पचास क्वेश्चन जिसके सही हो रहे हैं उसका मेरे हिसाब से मेन के अंदर वो सिलेक्शन हो जाना चाहिए। अब जो वीडियो की तैयारी करेगा उसके पास भी टाइम वो कम बचेगा, लेब असिस्टेंट की तैयारी मेरे हिसाब से नहीं कर पाएगा फिर पच्चीस से छब्बीस दिन के अंदर, तो उनके पास भी चांस है वो कम है। अब आप सबको पता है कि सब क्या हो रही हैं, वैकेंसियाँ इकट्ठी हो रही हैं, तो किसका सिलेक्शन किसके अंदर हो जाए, इसलिए आप मतलब फॉर्म भरना ना छोड़ें, क्योंकि इस बार भी कई के साथ वो धोखा हुआ ना, काफ़ी जनों के कमेंट आए थे।
कि रीट की वजह से हमने वीडियो का वो फॉर्म वो अप्लाई नहीं किया था। तो आपको फॉर्म वो अप्लाई करना चाहिए। किसी को पता नहीं है कौन सी एग्जाम कब हो जाए और कौन सी एग्जाम वो कब हो जाए, ठीक है। तो आपको फॉर्म वो अप्लाई करना चाहिए ताकि आपके पास एक ऑप्शन तो रहे। साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये में कुछ नहीं जाने वाला है। फॉर्म आप अप्लाई करें। जो सिर्फ रीट की तैयारी कर रहा है, जो आप सेकंड ग्रेड साइंस की तैयारी कर रहा है, उसके लिए गोल्डन चांस है। इसके अलावा ज्योग्राफी और होम साइंस का तो मैंने आपको बताया है कि जो मतलब रीट की तैयारी कर रहा है या फिर सेकंड ग्रेड, तो उनका होम साइंस भी तैयार होगा, है ना। और साथ में ज्योग्राफी के क्वेश्चन तो हर एग्जाम के अंदर वो पूछे जाते हैं, चाहे वो फर्स्ट पेपर हो चाहे वो सेकंड पेपर हो, तो आपका कम से कम रिविजन तो होगा, है ना। और ज्योग्राफी के लिए गोल्डन चांस है वो हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम लैब असिस्टेंट के अंदर आपकी वैकेंसियाँ वो आई हैं, तो आपको भी तैयारी है वो करनी चाहिए, ठीक है। फिर इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ पर भी आप ज्वाइन वो कर सकते हैं, ठीक है। Thank you, जय हिंद, जय भारत।